हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम जो रेसिपी आप सबके साथ शेयर करने जा रहे हैं, वो बहुत ही मिनटों में बनने वाली और सर्दियों की ये तो one of the most favourite recipe है, जो कि मिनटों में तैयार हो जाती है और ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बट कुछ टिप्स फॉलो करके आप इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ हमने हरा मटर और आलू ले लिया है। इसमें आलू आप मटर से थोड़ा सा बड़े साइज़ का काटेंगे ना तो ये बहुत आसानी से पक जाएगा। तो देखिए, हमने पहले यहाँ पे कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दिया है। तेल हमने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। फिर उसके बाद हमने jeera और Heeng डाल दिया है, क्योंकि मटर का आप कोई भी आइटम बनाइए उसमें Heeng ज़रूर डाल देना चाहिए। इससे क्या होता है, डाइजेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो देखिए, हमने उसके बाद यहाँ पे जो हमने आलू और मटर कट करके रखे थे उसको हम डाल देंगे। फिर उसके बाद हमने यहाँ पे हल्दी लिया है और नमक उसको डाल देंगे उसको भूनने के बाद, क्योंकि नमक पहले डालने से क्या होता है, मटर जो है वह अच्छा खासा पानी छोड़ता है, जिससे कि आलू अच्छे से पक जाता है और उसमें बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना होता। फिर हमने हरा धनिया, लहसुन, अदरक और मिर्चा लिया है, इसको अच्छे से पीस लेंगे। और देखिए, मटर में पानी छोड़ दिया है अच्छे से। तो जितना हमने जो मसाला, जो हमने हरा मसाला पीसा है, बस वही डालेंगे। फिर हमने आधा कप से भी कम इसमें पानी डालना है। फिर इसको पानी को अच्छे से धुल के इसमें डाल देंगे और इसमें हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। इसीलिए हमने बोला था कि आलू आप छोटे-छोटे अगर काटिए तो क्या होता है कि आलू उसी मसाले के से के साथ पक जाता है और पानी न डालने की वजह से आपका जो ये हरे मटर का जो ghughri होता है, इसको बहुत जगह ghughri बोलते हैं, सलोनी बोलते हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और उसी मसाले में ये पकता है ना तो इसका टेस्ट और भी अच्छा लगता है। तो यहाँ देखिए, हमारा ये ghughri बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो ऐसी ही और रेसिपी के लिए आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और इसी तरीके से आप एक बार ghughri ज़रूर ट्राई करिएगा और ये बहुत आसानी से पक जाता है। Thank you.